हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे Gyan4U YouTube channel पर। दोस्तों आज दिनांक 22 जून 2019 है। तो देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। तो गाइस, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह के daily current affairs, job news और कंप्यूटर नॉलेज के बारे में वीडियो लाते रहते हैं। तो आपको सिंपली देख सकते हैं Gyan4U search करना है और फिर सबसे पहला चैनल आ जाएगा Gyan4U और आप इसको सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल है, निम्न में से किस कंपनी ने अपोलो म्यूनिख हेल्थ इंश्योरेंस में बहुमत हिस्सेदारी खरीद ली है? यानी कि कौन सा ऐसा कंपनी है जिसने अपोलो म्यूनिख हेल्थ इंश्योरेंस में बहुमत हिस्सेदारी खरीद ली है? तो पहला है टाटा ग्रुप ने, या फिर महिंद्रा ग्रुप ने, या फिर HDFC ने, या फिर विप्रो ने। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा HDFC ने। गिरवी पर कर्जा देने वाली कंपनी HDFC ने हाल ही में अपोलो म्यूनिख हेल्थ इंश्योरेंस में 1347 करोड़ रुपये में हिस्सेदारी खरीद ली है। यानी कि खरीदी गई कंपनी का विलय वह अपनी सहायक इकाई HDFC एग्रे जनरल इंश्योरेंस में करेगी। यानी कि जो खरीदी गई कंपनी जो कि विलय हुआ है दोनों में, अपना सहायक इकाई HDFC एग्रे जनरल इंश्योरेंस में करेगी। उसके बाद दूसरा नंबर सवाल है, NCERTC के द्वारा आयोजित 3 दिवसीय योग ओलंपियाड में कितने राज्यों की 567 छात्रों ने हिस्सा लिया है? तो पहला है 22 राज्यों ने, या फिर 26 राज्यों ने, या फिर 33 राज्यों ने, या फिर 35 राज्यों ने। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 33 राज्यों ने। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के द्वारा जारी की गई नई दिल्ली में आयोजित 3 दिवसीय ओलंपियाड में 33 राज्यों की 567 छात्रों ने हिस्सा लिया। यानी कि इस 3 दिवसीय योग ओलंपियाड में 33 राज्यों की कुल जो छात्रा थी वो थी 567 छात्रों ने हिस्सा लिया। यूनेस्को के प्रतिनिधि एरिक फोल्ट ने नई दिल्ली में योग ओलंपियाड का उद्घाटन किया है। यानी कि जो ये ओलंपियाड का उद्घाटन हुआ है वो यूनेस्को के एक प्रतिनिधि जिनका नाम है एरिक फोल्ट, इसके द्वारा किया गया है।
उसके बाद तीसरा नंबर सवाल है, 21 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? यानी कि कल का जो दिन था 21 जून, कौन सा दिवस पूरा विश्व भर में मनाया गया? तो पहला है विश्व संगीत दिवस, या फिर विश्व टीबी दिवस, या फिर विश्व विज्ञान दिवस, या फिर विश्व डाक दिवस। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विश्व संगीत दिवस। 21 जून को विश्व भर में विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। यानी कि ये जो दिवस है विश्व संगीत दिवस, ये पूरे विश्व भर में 21 जून को ही मनाया जाता है। संगीत की विभिन्न खूबियां की वजह से ही विश्व में संगीत के नाम यह एक दिन आता है। यानी कि संगीत की विभिन्न बहुत सारी खूबियां की वजह से ही विश्व में संगीत के नाम यह एक ही दिन आता है। उसके बाद चौथा नंबर सवाल है, QS world university ranking 2020 में MIT ने कौन से वर्ष भी पहला स्थान हासिल किया है? यानी कि QS world university ranking जो कि 2020 में MIT ने कौन से वर्ष भी पहला स्थान हासिल किया है, यानी कौन सा वर्ष में भी वो पहला स्थान हासिल किया है। तो पहला है पांचवें वर्ष, या फिर सातवें वर्ष, या फिर आठवें वर्ष, या फिर नौवें वर्ष। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आठवें वर्ष। QS world university ranking 2020 में MIT ने आठवें वर्ष भी अपना पहला स्थान हासिल किया है, यानी कि आठवें वर्ष में भी वो पहला स्थान हासिल किया है। लेकिन अब की बार भारत का IIT Bombay इस रैंकिंग में पहला स्थान हासिल करने वाला तकनीकी संस्थान बन गया है। लेकिन इस बार भारत का IIT Bombay, जो कि IIT Bombay है, वह यूनिवर्सिटी इस रैंकिंग का पहला स्थान हासिल करने वाला तकनीकी संस्थान बन गया है। उसके बाद पांचवा नंबर सवाल है, वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की खराब प्रदर्शन के बीच किसने क्रिकेट कमेटी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? यानी कि जो कि वर्ल्ड कप में हुआ, पाकिस्तान बहुत ही खराब खेला, तो उस प्रदर्शन इतना खराब प्रदर्शन के चलते कौन सा क्रिकेटर कमेटी के अध्यक्ष यानी कि किसने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? पहला है इंजमाम उल हक, या दूसरा है शोएब अख्तर, या तीसरा है मोहसिन खान, या फिर चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Mohsin Khan. World cup Pakistani team के खराब प्रदर्शन के बीच मोहसिन खान ने PCB cricket committee के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। यानी कि जो वर्ल्ड कप खराब खेला इसी के वजह से वो अपना कमेटी जो अध्यक्ष पद था वहां से इस्तीफा दे दिया है।
अब मोहसिन खान की जगह वसीम खान को अध्यक्ष बनाया गया है, यानी कि अब वसीम खान इसका अध्यक्ष पद संभालेंगे। उसके बाद छठवां नंबर सवाल है, 21 जून को कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो पहला है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, या फिर अंतर्राष्ट्रीय टीबी दिवस, या फिर अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, या फिर अंतर्राष्ट्रीय डाक दिवस। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, यानी कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। यह दिन वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है, यानी कि जो 21 जून होता है ये वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है, यानी कि सबसे बड़ा दिन होता है। और योग भी मनुष्य का दीर्घ जीवन प्रदान करता है। योग दिवस पहली बार 21 जून 2015 को मनाया गया था, यानी कि जो ये अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हम लोग मनाते हैं 21 जून को, ये सबसे पहला 21 जून 2015 को मनाया गया था। यानी कि अगर आपको सवाल पूछा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सबसे पहले कब मनाया गया, तो आपका आंसर होगा 21 जून 2015 को। उसके बाद सातवां नंबर सवाल है, भारत और चीन के बाद ओयो ने किस देश में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है? यानी कि भारत और चीन के बाद ओयो ने, यानी कि भारत और चीन में उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया है। अब ओयो ने और किस देश में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है? तो ओयो एक कंपनी है जो कि होटल बुकिंग में काम देता है। तो ओयो ने किस देश में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने का फैसला किया है? तो पहला है ऑस्ट्रेलिया में, या फिर ब्रिटेन में, या फिर जापान में, या फिर अमेरिका में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अमेरिका में। भारत और चीन के बाद ओयो रूम्स ने अमेरिका में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। ओयो जो कि रूम बुकिंग होता है ऑनलाइन, इसने अमेरिका में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ओयो निवेश करने वाले पैसे का उपयोग प्रौद्योगिकी, डिजाइन और ऑपरेटिंग टीमों के निर्माण व प्रॉपर्टीज के रिनोवेशन के लिए करेगी। यानी कि एक रिपोर्ट के मुताबिक ओयो जो कि पैसा निवेश कर रहा है उसका उपयोग वह प्रौद्योगिकी, डिजाइन और ऑपरेटिंग टीमों का निर्माण और प्रॉपर्टीज के लिए और रिनोवेशन के लिए करेगा।
उसके बाद आठवां नंबर सवाल है, वर्ल्ड कप 2019 में कौन सा खिलाड़ी 6 अलग अलग देशों के खिलाफ 150 से ज़्यादा रन की निजी पारी खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? यानी कि वर्ल्ड कप 2019 जो हुआ उसमें कौन सा खिलाड़ी 6 अलग अलग देशों के खिलाफ यानी कि 6 अलग अलग देश के खिलाफ 150 से ज़्यादा रन बनाया है और निजी पारी खेलने वाला पहला खिलाड़ी भी बन गया है। तो पहला है इवन मॉर्गन, या फिर डेविड वार्नर, या फिर शकीब अल हसन, या फिर अरोन फिंच। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डेविड वार्नर। वर्ल्ड कप 2019 में ऑस्ट्रेलिया के वर्ल्ड कप 2019 के मैच में 166 रन की पारी खेली। इस पारी के साथ ही डेविड वार्नर 6 अलग अलग देश के खिलाफ 150 से ज़्यादा रन की निजी पारी खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है। यानी कि जो वर्ल्ड कप 2019 में ऑस्ट्रेलिया के वर्ल्ड कप 2019 के मैच में 166 रन का पारी खेला और इस पारी के साथ ही जो डेविड वार्नर थे वो 6 अलग अलग देशों के खिलाफ 150 से ज़्यादा रन का निजी पारी खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया। डेविड वार्नर की बात किया जाए तो इसका जो पूरा नाम होता है वो है डेविड एंड्रयू वार्नर। जी हाँ, इसका पूरा नाम डेविड एंड्रयू वार्नर है और इसका जो जन्म हुआ था वो हुआ था 23 अक्टूबर 1986 Paddington, Sydney, New South Wales, Australia में और ये एक ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर हैं। उसके बाद नौवां नंबर सवाल है, T20 महिला क्रिकेट में किस देश की टीम सबसे कम 6 रन का स्कोर पर आउट हो गई है? यानी कि T20 जो महिला क्रिकेट हुआ इस टीम में किस देश का टीम ने सबसे कम 6 रन का स्कोर पर आउट हो गया? तो पहला है ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम महिला क्रिकेट टीम, या फिर इंडोनेशिया महिला क्रिकेट टीम, या फिर माली महिला क्रिकेट टीम, या फिर क्रोएशिया महिला क्रिकेट टीम। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा माली महिला क्रिकेट टीम। T20 महिला क्रिकेट में माली महिला क्रिकेट टीम सबसे कम 6 रन के स्कोर पर आउट हो गई है। टीम के सिर्फ एक बल्लेबाज ने स्कोर बनाया और बाकी 9 खिलाड़ी खाता खोले बिना आउट हो गए। यानी कि ये जो 6 रन बना वो बस एक ही खिलाड़ी बना पाई और बाकी जो 9 प्लेयर थे वो बिना खाता खोले ही आउट हो गए। उसके बाद 10वां नंबर सवाल है, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हाल ही में 14 वर्ष में किस देश की यात्रा पर जाने वाले पहले चीनी राष्ट्रपति बन गए हैं? यानी कि चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग हाल ही में 14 वर्ष में किस देश की यात्रा पर जाने वाले पहले चीनी राष्ट्रपति बन गए हैं? तो पहला है जापान देश के, या फिर अमेरिका देश के, या फिर रूस देश के, या फिर उत्तर कोरिया देश के।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उत्तर कोरिया देश के। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हाल ही में 14 वर्ष में उत्तर कोरिया की यात्रा पर जाने वाले पहले चीनी राष्ट्रपति बन गए हैं। यानी कि ये पहले राष्ट्रपति हैं जो उत्तर कोरिया जा रहे हैं 14 वर्षों में। उनकी इस यात्रा के दौरान पत्नी पेंग लिवान और विदेश मंत्री वांग यी भी शामिल हैं और उसके साथ उसकी पत्नी जा रहे हैं और विदेश मंत्री वांग यी भी शामिल हैं। वे यात्रा के दौरान परमाणु कार्यक्रम को खत्म करने पर चर्चा करेंगे और वो परमाणु कार्यक्रम को खत्म करने के विषय में इस बारे में वो बात करने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह के daily current affairs, computer knowledge और जॉब न्यूज के लिए हमारे Gyan4U channel को जरूर सब्सक्राइब कर दें और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक इसी तरह के और daily current affairs के साथ। तो चलिए तब तक के लिए गुड बाय।